सात चरणों में देश में lok sabha chunav 2024 संपन्न हुआ और चुनाव संपन्न होते ही मेगा एग्जिट पोल की तस्वीर News18 ने आपके सामने रखी। बड़ी तस्वीरें, चाहे बात दक्षिण की करें या बिहार की, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र की या फिर Madhya Pradesh या Chattisgarh की, लगातार 4 तारीख से पहले क्या कह रहा है अनुमान, वो तस्वीर आपने मेगा एग्जिट पोल पर देखी। और हम News18 के इस मेगा एग्जिट पोल में आपको बता रहे हैं कहां कहां बढ़त और कहां कहां घटने का अनुमान किस पार्टी का है। गुना सीट पर ज्योतिरादित्य सिंधिया का ये गढ़, यहां पर यादवेंद्र राव यादवेंद्र पिछड़े हैं। छिंदवाड़ा में कांटे की टक्कर, एकमात्र सीट nakulnath सांसद वापस congress ने उतारा कमलनाथ के बेटे, और bjp ने कहा कि ये 29वीं सीट भी हम हासिल करेंगे, लेकिन यहां कांटे का मुकाबला दे रहे हैं vivek banti sahu, क्योंकि bjp ने इसे अपने लिए मिशन बना लिया। विदिशा की बात करते हैं, पूर्व मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान विदिशा में उतरे और अपने आप को झोंक दिया, डोर टू डोर कैंपेन किया, ऐसा प्रचार किया मानो पहली बार चुनावी मैदान में उतरे हो, और इसीलिए विदिशा में शिवराज सिंह चौहान की जीत तय है। गुना सीट पर मुकाबला रोमांचक, लेकिन सिंधिया को लीड मिलती नजर आ रही है। राव यादवेंद्र यहां मुकाबले में पिछड़े हैं ज्योतिरादित्य सिंधिया से, लेकिन 4 तारीख को असल तस्वीर सामने होगी। इससे पहले ज्योतिरादित्य सिंधिया ने अपने कार्यकर्ताओं समर्थकों को साफ कर दिया था कि मुंह दिखाई नहीं चाहिए, काम चाहिए। उनके बेटे महान आर्यमन ने भी प्रचार किया, उनकी पत्नी भी महिलाओं के बीच पहुंची, ऐसे स्थानों पर पहुंची जहां पर महिलाएं इकट्ठा होती हैं, बाजारों में, दुकानों में। nakulnath की बात करते हैं, vivek banti sahu से कड़ी टक्कर छिंदवाड़ा में मिली, क्योंकि bjp के bjp ने अपना पूरा दल वहां लगा दिया, कार्यकर्ताओं को झोंक दिया छिंदवाड़ा में और कमलनाथ को सीमित करके रख दिया छिंदवाड़ा तक। कमलनाथ ने इमोशनल अपील भी की कि मेरा आखिरी चुनाव। Madhya Pradesh की 29 सीटों को लेकर एग्जिट पोल क्या कह रहा है, bjp को मिल सकती है 26 से 29 सीटें, congress को 0 से 3 सीटें, या तो कुछ नहीं या फिर 3 सीटें तक मिल सकती है congress को। बड़ी बात यह है 26 पर भी bjp रुक सकती है और क्लीन स्वीप भी कर सकती है।
ये मेगा एग्जिट पोल की तस्वीर दिखा रही है। 2019 में 28 सीटें bjp के पास, एक सीट छिंदवाड़ा congress के पास। congress को 32% वोट मिलने का अनुमान, अन्य के खाते में 9%। bjp को MP में मिल सकता है 59% वोट। अब ले चलते हैं आपको पार्लियामेंट, लोकसभा आपको ले चलते हैं। पांच सौ तिरालीस सीटों के सटीक आकलन की बात यहां पर हो रही है और Madhya Pradesh में 29 सीटें जहां पर सांसद बैठते हैं इस लोकसभा में और 29 सांसद Madhya Pradesh के। क्या कह रहा है मेगा एग्जिट पोल कि एनडीए की तरफ से, bjp की तरफ से 26 से 29 सांसद इस पार्लियामेंट में बैठे हो सकते हैं। इंडिया गठबंधन की बात करें 0 से 3, यहां congress 28 सीटों पर उतरी थी, एक पर एसपी, लेकिन वो खारिज हो गया था पर्चा, और अदर्स के खाते में 0-0 रह सकता है। ये है मेगा एग्जिट पोल में Madhya Pradesh की तस्वीर, 29 सीटों का हाल। 29 सीटों में 28-1 का स्कोर कार्ड था 2019 का, इस बार 26 से 29 सीटें हो सकती हैं। अब आपको ले चलते हैं Chhattisgarh, 11 सीटें लोकसभा की Chhattisgarh के अंदर 11 सांसद यहां से चुनकर दिल्ली पहुंचते हैं और bjp या तो अपना पिछला रिकॉर्ड 9 सीटें उन्हें रिटेन कर सकती है या फिर क्लीन स्वीप 11 की 11 bjp के खाते में। congress या तो अपना पिछला स्कोर कार्ड 2 सीटें बचा सकती है या फिर जीरो सफाया। बावन परसेंट वोट Chhattisgarh में bjp को मिल सकते हैं, congress को 43% वोट मिलने का अनुमान है। पार्लियामेंट आपको ले चलते हैं। Chhattisgarh के 11 प्रतिनिधि लोकसभा में यहां 11 सीटों पर बैठे हुए दिखाई देंगे। एनडीए bjp की तरफ से 9 से 11 सांसद यहां पर हो सकते हैं, तो 9 या फिर 11, और congress के 2, 0 से 2। नरोत्तम मिश्रा bjp के वरिष्ठ नेता और न्यू ज्वाइनिंग टीम के करता धरता लीडर हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। नरोत्तम जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका News18 नेटवर्क पर।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, शुक्रिया।
सर, जो मेगा एग्जिट पोल की तस्वीर निकलकर सामने आ रही है उस पर आपका फर्स्ट रिएक्शन?
ये देखो, जो अवसरवादी थे उनको जनता ने नकारा है और मोदी जी के नेतृत्व में आस्था व्यक्त की है। वो देख रहे हैं कि जिस तरह से मोदी जी भारत को विकास के लिए ले जा रहे हैं, जिस तरह से मोदी जी की गरीबों की जन कल्याणकारी योजनाएं हैं, जिस तरह से मोदी जी ने एक वैश्विक छवि भारत की बनाई है और जनहितैषी जन कल्याणकारी नीतियों पर मोहर लगाई है। मोदी जी के नेतृत्व पर भारत की जनता ने मोहर लगाई है, राष्ट्रवाद पर भारत की जनता ने मोहर लगाई है और अवसरवादियों को टोटल नकार दिया है।
जी सर, अगर चार तारीख को भी तस्वीर ऐसी ही निकल कर आती है, अगर जो दावा है bjp का Madhya Pradesh को लेकर कि हम क्लीन स्वीप करेंगे, उसमें कितना श्रेय उन लोगों का जो बड़ी संख्या में बहुतायत आपने congress पार्टी से ज्वाइन करवाए bjp के अंदर?
श्रेय सिर्फ मोदी जी का है, ये मोदी जी का आभा मंडल है। उनकी ओर आकर्षित, उनके कारण ही आकर्षित होकर लोग भाजपा में आए थे, कोई मेरे कारण से थोड़ी आ गए थे भाजपा में। या यानी सिर्फ मोदी जी की जनकल्याणकारी नीति और देश के विकास में सब लोग शामिल होना चाहते थे, इसलिए सब लोगों ने भारतीय जनता पार्टी में जो लोग आए उनका स्वागत, वातावरण बना। जहाँ ज्वाइनिंग ऐसी नहीं हुई है वहां भी तो भारतीय जनता पार्टी आप देखिए किस क्लीन स्वीप कर रही है, कितनी तेजी के साथ जीत रही है। तो ये आभा मंडल सिर्फ मोदी जी का है।
हम्म सर, चार तारीख को हालांकि असल नतीजे सामने होंगे, लेकिन उससे पहले जो मेगा एग्जिट पोल की तस्वीर पर ही हम बात कर रहे हैं लगातार, आ, लेकिन छिंदवाड़ा को लेकर आखिरी वक्त तक ये कहा गया कि भले ही पूरा दल बल लगा दिया है bjp ने छिंदवाड़ा में, अमित शाह का भव्य रोड शो भी हमने देखा, मैं उस दिन वहीं पर थी, लेकिन उसके बावजूद भी छिंदवाड़ा बचा लेंगे कमलनाथ ये कहा गया, क्योंकि उन्होंने खुद को सीमित कर दिया था, इमोशनल अपील की थी कि ये मेरा आखिरी चुनाव हो सकता है जब मैं प्रचार के लिए आपके बीच पहुंचा हूं।
उनके आखिरी चुनाव और उनके पहले चुनाव से लेके अभी तक ऐसा कुछ किया नहीं उन्होंने वहां के लिए, और इसलिए जनता का मन बन गया था छिंदवाड़ा की का।
जी।
आप देखेंगे कितने दो दो सौ गाड़ियों लोग के लोग bjp को ज्वाइन कर रहे थे, तो वातावरण एकदम उनके खिलाफ था, भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में था।
हम्म।
और माननीय अमित शाह जी जहां आ जाए, अमित शाह जी के आने के बाद तो कुछ रह ही नहीं जाता है।
जी सर, बहुत धन्यवाद आपका हमसे बातचीत करने के लिए। चार तारीख को जब असल तस्वीर सामने होगी तब भी आपसे बात करेंगे। फिलहाल शुक्रिया इस पूरी बातचीत के लिए। और मेरे साथ खास मेहमान और जुड़ चुके हैं, एक खास गेस्ट पैनल जुड़ा हुआ है जिनका परिचय आपसे करवा देते हैं। bjp के पूर्व विधायक हैं यशपाल सिसोदिया जी, congress के प्रवक्ता है अभिनव बरोलिया जी, bjp प्रवक्ता है उमेश घोरमोड़े जी और साथ ही congress की तरफ से प्रवक्ता है धनंजय सिंह ठाकुर जी और साथ ही बतौर पॉलिटिकल एनालिस्ट संजय राणा जी भी जुड़े हुए हैं हमारे साथ। आप सभी का ही बहुत बहुत स्वागत है। अभिनव जी, तेज तर्रार तरीके से आप congress पार्टी का पक्ष रखते रहे हैं debates में, और चार तारीख से पहले, हालांकि चार तारीख को असल तस्वीर सामने होगी, उससे पहले जो ये मेगा एग्जिट पोल दिखा रहा है, सोलह सीटों पर congress दावा कर रही थी जीत का, लेकिन ये दिखा रहा है शून्य से तीन सीटें।
दावा तो अभी भी कर रहे हैं अर्पिता जी, लेकिन मुझे सोच के बड़ा आज सॉरी अपर्णा, आपको हमेशा मैं अर्पिता या नाम चेंज कर देता हूँ आपका, I am so sorry.
अपर्णा सर,
मैं इतना कहना चाहूँगा कि <clears throat> लगातार जिस तरीके से मैं अभी सुन रहा था, नरोत्तम मिश्रा जी हमारे पूर्व गृह मंत्री रहे हैं और वो मोहर लगाने की बात कर रहे थे, ऐसा लग रहा था ये एक शो चल रहा है, एक एग्जिट पोल है, आपका भी कार्यक्रम है और ये अभी रिजल्ट जो जनता ने दिया है वो अभी आया नहीं है और उसमें भी वो कह रहे थे मोहर लगा दी है, मोदी जी का गुणगान कर रहे हैं। तो मेरे ख्याल से ये बहुत जल्दबाजी है कहना, क्योंकि सबसे बड़ी बात है कि ना तो हमने जनता को ठगा है, ना झूठे वादे किए हैं, ना युवाओं को झूठ नौकरी देने के झूठे वादे किए हैं, ना महंगाई कम करने के झूठे वादे किए हैं, ना किसानों को ठगने की बात करी है, ना हमने किसी कोई ऐसी बात करी है। तो जनता ने जो मन बनाया है वो मन पता नहीं कहाँ से नरोत्तम जी जान गए कि पूरा देश मोदी जी के साथ है। मैं इतना कहना चाहूँगा, हमारी जो पार्टी है और हमारा जो गठबंधन है, इंडिया गठबंधन, वो 200, हम हवा हवाई बातें नहीं करते। ये हवा हवाई बातें हो रही थी पहले 400 पार, 350 और गजब तरीके से हम जीत रहे हैं, ये सब खोखली बातें पूरे तरीके से, और आज भी जो चल रही हैं वो भी खोखली बातें। मैं इतना जानता हूं जनता का एग्जिट पोल आ चुका है, जनता ने एग्जिट पोल अपना दे दिया है, 295 प्लस इंडिया गठबंधन पूरे देश में।
तो congress पार्टी के आंतरिक सर्वे में 295 प्लस आया है क्या?
और Madhya Pradesh में आप देखेंगे, बिल्कुल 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 आया है, बिल्कुल आया है, 295 प्लस है, जनता का है ये, congress का इंडिया गठबंधन, इंडिया गठबंधन के साथ जनता का भी है, क्योंकि ये चुनाव जनता लड़ रही है, ये जनता का चुनाव है। आप लोग जिस तरीके से बताना चाहते हैं वो आपका कर्तव्य है, आप अपना कर्तव्य निभा रहे हैं, जो भी आपका जो है टीआरपी दिखाना है या जो भी ये सारी चीजें, हम जो जनता के साथ जुड़कर हमने चुनाव लड़ा, जनता के मुद्दों पर चुनाव लड़ा, किसानों की बात करी, कर्मचारियों की बात करी, युवाओं की नौकरी की बात करी, महिलाओं के सशक्तिकरण की बात करी, ये तमाम बातें जो हमने करी, उसका जनता का जो निर्णय है वो हमारे साथ है। 4 तारीख को वो आएगा, कोई मोहर नहीं लगा रहा मैं मैं सिर्फ इतना कहना चाह रहा हूं, जनता पर हमें विश्वास है।
हम्म,
जनता ने जो कहा है, इन लोग की तरह हवा हवाई नहीं कि मोदी जी को खुश करने के लिए मैं ऐसी बातें करूं या किसी को खुश करने के, ये जो कर रहे हैं करने दीजिए, इनकी बातें भी सुनिए, लेकिन हम जनता के साथ हैं। 4 तारीख को हमें जबरदस्त समर्थन जनता का मिलेगा।
ठीक है जी। यशपाल जी, आ, वही सवाल कि चार तारीख से पहले मेगा एग्जिट पोल की जो तस्वीर निकलकर सामने आ रही है, आ, मोदी मैजिक बरकरार नजर आ रहा है, लेकिन कब तक मोदी मैजिक के भरोसे भी जो आपके नॉन परफॉर्मिंग एमपीज हैं या कंटेस्टेंट्स हैं वो आराम तलबी का फायदा उठाते रहेंगे अगर तस्वीर ऐसी निकल कर आती है? और क्यों ऐसा हुआ हो सकता है?
अपर्णा जी देखिए, भारतीय जनता पार्टी के लीडर की लीडरशिप जनता भी स्वीकार कर रही है और जो कैंडिडेट्स होते हैं वो भी स्वीकार कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी ने यह चुनाव, मैं पूछना चाहूंगा, अभिनव जी बहुत विस्तार से भी बता रहे थे, 295 का जो आप आंकड़ा बता रहे हैं, अभी दोपहर के बाद राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री मल्लिकार्जुन खड़गे जी ने और जो आपके स्पोक्स पर्सन है उन्होंने पुनः इस बात को लेकर के दोहराया कि हाँ शाम को हम लोग debates में बैठेंगे एग्जिट पोल को लेकर के। दोपहर के पहले तक तो आप लोग सब पलायन कर रहे थे। ये 295 का आंकड़ा अगर आपके पास था तो आप डर और भय में क्यों जी रहे थे? लोकतंत्र के चौथे स्तंभ पर आप विश्वास और भरोसा क्यों नहीं कर रहे थे? अभी पूरे देश के सारी सर्वे रिपोर्ट्स बोल रही, सारे चैनल बोल रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी और एनडीए का गठबंधन क्लियर कट तीसरी बार मोदी जी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बना रहा है। देखिए अर्पणा जी, सेवा
यशपाल जी, आपका सिग्नल फ्रीज हो गया है, कनेक्ट करेंगे वापस से आपको। दिनेश जी, आ, मैं आपके पास आना चाहूंगी। दिनेश गुप्ता जी अगर जुड़े हुए मेरे साथ तो आ, मुझे स्क्रीन पर दिख नहीं रहा। संजय जी, आ, संजय सर, मैं आप ही के पास आती हूँ। जो मेगा एग्जिट पोल की तस्वीर को लेकर एक तो आपका रिएक्शन, प्लस एक और चीज मैं खासकर Madhya Pradesh को लेकर बात करूं तो Madhya Pradesh में दो चुनावों की चर्चा मैं जरूर करूंगी। एक तो शिवराज सिंह चौहान की, जिन्होंने विदिशा में ऐसा प्रचार किया कि लग रहा था कि पहला चुनाव है, वो हर दरवाजे तक पहुंचे, और दूसरा राजगढ़ की, दिग्विजय सिंह इतनी खामोशी से वहां पर अपने चुपचाप अपने प्रचार में ही लगे रहे कि ये माना जा रहा था कि वो ये इस बार ये सीट congress के खाते में आना लगभग तय दिखाई दे रही थी। चार तारीख को तस्वीर कुछ भी हो, लेकिन उससे पहले ये आप मेगा एग्जिट पोल पर आपका रिएक्शन और जो मेरा सवाल।
Aparna, good evening, good evening to my fellow panel. देखिए, ऐसा होता है कि मेगा एग्जिट पोल जो दिखा रहा है वो वेल एक्सपेक्टेड था, ऐसे आने की उम्मीद थी, लेकिन जो नतीजे होंगे वो चार तारीख को हम सबके सामने आएंगे। जहां तक आप चर्चा कर रहे थे Madhya Pradesh की, देखिए ऐसा है कि चाहे वो शिवराज जी हो, चाहे भारतीय जनता पार्टी का कोई भी नेता हो, चाहे छोटा या बड़ा कार्यकर्ता कुछ भी हो, एड़ी से मतलब चोटी तक अपना काम कर रहे हैं, उस पर एक्शन पे लगे हैं, उनको अपनी एक एक सीट पे आंकड़ा एक्शन ले रहे हैं और अपने आंकड़े बिठा रहे हैं कि किसी भी तरह सीट को जो परसेंटेज है वो कम ना हो, वोट परसेंटेज कम हो जाएगा उनको जो इतने मिले थे तो कहीं ना कहीं सीट पे डेंट आ सकता है, वो डेंट सीट के लिए काम कर रहे हैं। जहां तक बात हो रही थी congress की, congress ने नो डाउट बहुत अच्छा एक नैरेटिव रचा था और पिछले एक साल से, मैं देखिए मैं तारीफ भी करूंगा, एक साल से कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी उस नैरेटिव को काउंटर कर रही थी। पहले नैरेटिव सेट करती थी भारतीय जनता पार्टी और congress काउंटर करती, लेकिन पिछले एक साल से congress नैरेटिव सेट कर रही है, काउंटर भारतीय जनता पार्टी कर रही है। लेकिन कहीं ना कहीं जो नैरेटिव आप बहुत अच्छा बना लेते हो, सोशल मीडिया बहुत अच्छा कर ले रहे हो, हो सकता है ट्विटर बहुत अच्छा कर रहे हो, क्योंकि धरातल पे पहुंचते पहुंचते वो कहीं कहीं खामोश हो जा रहा है। तो वो जो खामोशी है उसको जगाने की जरूरत है और उसको नहीं जाग रहा, उसका कारण इनके संग, कमजोर संगठन। तो देखिए, अगर congress को चुनाव जीतना था या लड़ना था, तो अभी हमारे प्रवक्ता साहब को सुन रहे थे कि हमने कोई वादे नहीं किए। बिल्कुल आपने कोई वादे नहीं किए तो आपकी जनता आपके वादों पर विश्वास भी नहीं कर रही थी। मोदी जी ने वादे किए नहीं किए, मन की बात कैसे लगी किसी को नहीं लगी, वो तो चार तारीख को पता चल जाएगा। लेकिन कहीं ना कहीं जो दस साल का शासन रहा है नरेंद्र मोदी जी का, उस शासन पे कहीं ना कहीं जनता का विश्वास अडिग है और आज भी जनता विश्वास करती है। एक छोटा सा आंकड़ा देता हूं जो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है महिलाओं के प्रोस्पेक्टिव से। पिछले चुनाव में महिलाओं ने 73 सीटों पे पुरुषों के मुकाबले 5 प्रतिशत ज्यादा वोट किया था। और आपको विश्वास नहीं होगा कि त...
संजय सर, मैं रोक रही हूं आपको, थोड़ा सा इंटरप्ट करूंगी। यहाँ पर हम मेगा एग्जिट पोल में पंजाब की तस्वीर दिखा रहे थे, आ, अब हट गई है तस्वीर। जी आप अपनी बात कंप्लीट कर लीजिए अब आप।
जी, तो मैं ये बोल रहा था वो पाँच प्रतिशत ज़्यादा वोट करी थी महिलाओं ने एनडीए को, और उसमें से चौंसठ सीट जीते थी और दस प्रतिशत ज़्यादा किया था पुरुषों के मुकाबले, उसमें चौबीस में से चौबीस सीट जीत गए थे। तो महिला जो बहुत बड़ी वोटर, देखिए सैंतालीस करोड़ वोटर जो हैं इस समय वोट किए थे महिलाएं वोटर, तो सोचिए उनका रुझान किसके तरफ है।
हम्म
और जब भी कोई योजना बनती है या कोई परियोजना बनती है या पार्टी की कोई भी लाइन होती है, उसको जमीन तक ले जाना बहुत ज़रूरी होती है। आपने बहुत अच्छे काम किया, मैं बोलता हूँ congress का एजेंडे भी बहुत हो सकते अच्छे हों, लेकिन जनता आप पे विश्वास की कि नहीं वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाता। हमारे बोलने या ना बोलने से कुछ नहीं होता। हो सकता है एयर कंडीशन में हम बहुत बड़े स्ट्रेटेजिस्ट हों, बहुत अच्छी स्ट्रेटेजी बना लें, लेकिन स्ट्रेटेजी को पहुंचाना और जनता को उस पर विश्वास दिलाना ये नेताओं का कर्तव्य होता है। तो दोनों अगर नेताओं में
संजय सर, बिल्कुल मैं आपकी बात को ही आगे बढ़ाते हुए, हालांकि जो congress के प्रवक्ता हैं और bjp वाले हैं वो भी डिफर नहीं करेंगे, मतलब वो भी अग्री नहीं करेंगे मेरी इस बात से, लेकिन आ, कई सीट ऐसी थी ना जहां पर मेरे जानने वालों ने ये, जो मेरे जिनसे मैंने बात की उन्होंने ये बात कही कि देखिए काश की congress ने एक मजबूत विकल्प दिया होता इन सीट पर, तो हम जिनको दशकों से झेल रहे हैं ना या वो ढो रहे हैं, वही मजबूरी बनकर वापस नहीं चुनना पड़ता।
बिल्कुल बिल्कुल।
कई ऐसी सीटें रही। दिल्ली की सात सीटों का एग्जिट पोल यहां पर हम दिखा रहे हैं तस्वीर। bjp को पांच से सात, सेवन जीरो, BJP क्लीन स्वीप कर रही है, और लेकिन इस बार पांच से सात इंडिया गठबंधन या तो जीरो या फिर दो सीटें आम आदमी पार्टी congress आ, का मिलकर ये गठबंधन यहां पर लड़ रहा है। और अब मैं आती हूं आपके पास उमेश जी, छत्तीसगढ़ के अगर हम कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो जो विधानसभा का चुनाव रहा उसके फौरन बाद लोकसभा का चुनाव, नौ से ग्यारह मेगा एग्जिट पोल की तस्वीर दिखा रही है कि या तो आप नौ पे ही रिटेन रहते हैं या फिर ग्यारह भी हासिल कर सकते हैं, लेकिन क्यों नहीं क्लियर पिक्चर आई इस मेगा एग्जिट पोल में भी, क्या कमी रह गई bjp की ओर से?
देखिए, निश्चित तौर पे ये एग्जिट पोल है और एग्जिट पोल चार तारीख को आएंगे और जिस प्रकार से आपका एग्जिट पोल है, निश्चित तौर पर तमाम सैंपल है, तमाम आधार है, उसके आधार पर आपके रिपोर्ट पूरे देश भर के हिसाब से निकल करके आ रहे हैं। लेकिन जो ग्राउंड रिपोर्ट है हमारी, निश्चित तौर पे आपका भी आंकड़ा जो दिखा रहा है नौ से ग्यारह के बीच में दिखा रहा है, या तो नौ हो सकता है या तो ग्यारह हो सकता है, लेकिन हमारा भरोसा है कि ये ग्यारह की ग्यारह सीटें छत्तीसगढ़ की इस बार भारतीय जनता पार्टी उसी तर्ज पर जीतेगी।
भारी अंतर से।
इस बार काफ़ी कुछ रहा, ध्यान लगाया पीएम ने, उसको लेकर भी विपक्ष ने खूब राजनीति की, लेकिन अब तो एग्जिट पोल के बाद विपक्ष गायब दिख रहा है।
विपक्ष तो घटिया आरोप लगाना, व्यक्ति की गरिमा को ठेस पहुंचाने वाले काम करता रहा है। जनता इसको पसंद नहीं करती है, चुनाव के परिणाम बता रहे हैं।
पीएम नरेंद्र मोदी ने कहा था कि शिवराज जी को भी अब वो दिल्ली ले आ रहे हैं, अब क्या होगी नई भूमिका?
सांसद की तो होगी और सांसद के रूप में मोदी जी के साथ काम करने का मौका मिलना मेरे लिए सौभाग्य है। हम पार्टी जो काम देती है उसको पूरी गंभीरता से करते हैं, क्योंकि वही हमारी जिंदगी का मिशन है।
देखिए, ये एक सीएम शिवराज सिंह चौहान जिन्होंने बताया कि हमारा काम है पार्टी के लिए काम करना और मिशन है हमारा। कैमरामैन दीपक के साथ शैलेंद्र चौहान, News18 भोपाल।
तो पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान से बात की है शैलेंद्र हमारे सहयोगी ने। आ, जी उमेश जी अपनी बात कंप्लीट कर लीजिए, फिर मैं आगे बढ़ रही हूं।
जी, दूसरा देखिए, जिस प्रकार से आपके ही एग्जिट पोल में भारतीय जनता पार्टी को बावन प्रतिशत वोट शेयरिंग मिलता हुआ दिख रहा है। यदि हम उन्नीस की बात करें तो हम लगभग पचास दशमलव कुछ वोट शेयरिंग के साथ नौ सीटें जीत करके आए थे। अब जब दो परसेंट का इजाफा हो रहा है तो निश्चित तौर पर हमारी सीट भी बढ़ेगी और उस लिहाज से भी मैं अगर आपके एग्जिट पोल पर ही जाऊं तो मुझको पूरा विश्वास है कि ग्यारह की ग्यारह सीटें छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी जीतने जा रही है। और जिस प्रकार से अभी देश भर को लेकर के तर्कों का विषय भी निकल करके आ रहा था और जो इंडिक गठबंधन की तरफ से दो सौ पंचानवे का आंकड़ा भी आ रहा है, तो मुझको लगता है congress के लोग और ये इंडिक गठबंधन के लोग कंफ्यूज हैं। सुबह कहते हैं कि भाई हम आंकड़ों पे बात नहीं करेंगे, शाम को निर्णय बदल करके डिबेट में आते हैं, अच्छी बात है। लेकिन जिस प्रकार से अपना एक एग्जिट पोल लेकर के आते हैं दो सौ पंचानवे का, तो जरा इंडिक गठबंधन के लोग ये बता दें कि जिस यूपीए के समय में दो हज़ार चौदह के अंदर में यूपीए को उनसठ सीटें आती हैं और वोट शेयरिंग रहता है congress का उन्नीस दशमलव तीन प्रतिशत, और वही उन्नीस के अंदर में congress का वोट प्रतिशत दशमलव दो शून्य प्रतिशत बढ़ करके उन्नीस दशमलव पाँच एक प्रतिशत हो जाता है और congress की सीट आती है बावन और उनके गठबंधन की जो परसेंटेज होते हैं वो छब्बीस। तो ये ऐसा कौन से आंकड़ों के आधार पर इन्होंने दो सौ पंचानवे का आंकड़ा यहां पर रख दिया है, उसको भी जरा तर्कसंगत तरीके से यहां पर उनको रखने की आवश्यकता है।
ठीक है, जवाब ले लेते हैं धनंजय जी।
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 सुना आपने घोरमोड़े साहब को, जवाब दे दीजिए कि अगर आपका जो आंतरिक सर्वे है वो 290 प्लस की तस्वीर दे रहा है तो किस आधार पर दे रहा है, और जो हमारे मेगा एग्जिट पोल में आया है कि या तो क्लीन स्वीप करेगी bjp या फिर 9 और आप 2 पर, जो आपका पिछला भी स्कोर कार्ड था उसी पर रहेंगे, तो क्यों नहीं गेन कर पाए अगर ऐसा होता है 4 तारीख को? तो
देखिए अपर्णा जी, भारतीय जनता पार्टी के मित्र को चार तारीख तक और खुश रहने की इजाज़त आपका एग्जिट पोल दे रहा है और चार तारीख के जब परिणाम आएंगे तो यही साथ ही यहाँ पे बताएंगे कि congress भारतीय जनता पार्टी से ज़्यादा सीटें जीत रही है। उसके बहुत सारे कारण हैं। पहला कारण तो यह है कि भारतीय जनता पार्टी के जो सांसद की निष्क्रियता से इस प्रदेश की जनता हताश और परेशान रही है। दूसरा सबसे बड़ा कारण है कि नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने जो जनता को ठगने का काम किया, चाहे वो किसान हो, चाहे युवा हो, चाहे आम गृहिणियाँ हो, जो लगातार इनकी कुनीतियों से परेशान रहे। तीसरा सबसे बड़ा कारण यह है congress के यहाँ पे सीट बढ़ने का कि congress पार्टी ने इस प्रदेश की, इस देश की जनता की समस्याओं को समझा है और उसके सामने अपने विजन को क्लियर रखा है। congress पार्टी ने कहा है कि हमारी सरकार अगर केंद्र में बनेगी तो हम किसानों को एमएसपी की जो कानूनी गारंटी जो उनकी मांग है वो हम देंगे। congress पार्टी ने कहा कि यहाँ के जो युवा बेरोजगार हैं, देश के युवा बेरोजगार हैं, तीस लाख सरकारी पद दस साल से खाली रिक्त पड़े हुए हैं, उस पद में भर्ती के अवसर उनको प्रदान किया जाएगा। हमने कहा कि प्रदेश के महिलाओं को और देश के महिलाओं को, जो गरीब महिला है उनको एक लाख रुपए सालाना देंगे ताकि उनको महंगाई से लड़ने में राहत मिले। जो नरेंद्र मोदी की सरकार में जो महिलाएं अपने मंगलसूत्र बेचने में मजबूर हुई वो फिर से मंगलसूत्र खरीद सके। हमने इस प्रदेश के श्रमिकों भाइयों से कहा कि जो मनरेगा जो congress पार्टी ने लेकर आया था, जो उनको घर के सामने रोजगार मिलता है, उसमें मनरेगा जो congress नहीं लाया था, congress ही मनरेगा के जो मजदूरी श्रमिक है प्रतिदिन का वेतन उसको बढ़ाने का काम करेगी। तो हमने अपने एजेंडे को भी रखा है। साथ में भारतीय जनता पार्टी की जो नाकामियां रही है, अच्छा भाजपा के जो नौ सांसदों की निष्क्रियता रही है, वो हमने जनता के सामने रखा है और इससे पूरा विश्वास है कि एग्जिट पोल है, एग्जिट पोल में जो आपके जो सर्वे हैं आपको मुबारकबाद, लेकिन एग्जिट पोल को हम स्वीकार नहीं करते हैं। जनता का जो एग्जिट पोल आएगा चार तारीख को, उसमें पता चलेगा कि congress छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी से ज्यादा सीटें जीत रही है।
नहीं, हाँ, छत, छत्तीसगढ़ के लिहाज से तो एग्जिट पोल को लेकर आप छत्तीसगढ़ के लिहाज से तो वाकई आप कह भी सकते हैं, क्योंकि पिछली बार एग्जिट पोल में तस्वीर तो नहीं थी bjp के रंग में रंगी हुई, लेकिन असल तस्वीर जब सामने आई तो bjp ने प्रदेश में सरकार बना ली। आपकी नाक के नीचे और आपके पार्टी के बड़े बड़े सूरमाओं को पता भी नहीं चला कि वो सत्ता से हाथ धो रहे हैं। आ, संजय सर,
जी
इसी बात पर आपके पास आते हुए,
देखिए, छत्तीसगढ़ की अगर हम चर्चा करें तो देखिए congress के हमारे मित्र बड़ी अच्छी अच्छी बड़ी अच्छी अच्छी बातें कर रहे थे, लेकिन इनको समझने की ज़रूरत है कि आप बातें तो कर रहे हो लेकिन बातें पूरा करने का रिकॉर्ड ना आपका है ना ही कर सकते हो। तो वादे करना बहुत ईजी हो जाता है, लेकिन जहां तक आ रही थी जो एग्जिट पोल आपका दिखा रहा है 9 से 11, हम तो ये बोले 9 से 11 नहीं, 11 में से 11 इसलिए आ रही है जो दो सीटें पिछले बार जो हार गए थे वो भी मूव हो रहा है। और वोट परसेंटेज अपर्णा मैं बताना चाहता हूं एनडीए प्रोस्पेक्टिव से और bjp प्रोस्पेक्टिव से पिछला जो वोट परसेंटेज तकरीबन सैंतीस दशमलव थ्री सेवन या एट सिक्स परसेंट था, भारतीय जनता पार्टी की बात कर रहा हूं, और एनडीए का तकरीबन पैंतालीस था।
इस समय वो इंक्रीज होके 40 से 42 प्रतिशत तक जा सकता है। सोचिए तीन, साढ़े तीन, चार प्रतिशत अगर ये बढ़ता है तो सीटों में कितने इजाफा होगा। और इसका कारण मैं बता रहा हूं कि साउथ में जहां पे कभी भी भारतीय जनता पार्टी साउथ की पार्टी कभी नहीं बोली जाती थी, हिंदी बेल्ट की पार्टी बोली जाती थी, साउथ में भी कमल खिलने की उम्मीद है।
जी।
उसका कारण है स्ट्रेटेजिक मूवमेंट, चाहे वो बिहार से।
अर्पणा जी।
स्टैंप लगाई हुई सर, आऊंगी आपके पास। बिल्कुल स्टैंप लगी हुई थी कि भाई नॉर्थ में जो कमल खिलता है वो दक्षिण में नहीं खिल सकता, क्योंकि वहां पर जो लोग हैं वो पढ़े लिखे हैं, सोच समझकर वोट देते हैं, इस तरह की तमाम बातें कही जाती थी। लेकिन bjp का हर एक मूव स्ट्रैटेजिकली प्लान किया गया साउथ को फोकस में रखते हुए ही। इस पर आगे बात को बढ़ाएंगे सर, लेकिन फिलहाल एक छोटे से ब्रेक के लिए मुझे रुकना पड़ रहा है, उसके बाद बात आगे भी जारी रहेगी।